हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी होने वाली है बहुत इंटरेस्टिंग, क्योंकि इसे हम बनाने वाले हैं लेफ्ट ओवर ब्रेड से। घर में रखी हुई ब्रेड अगर रखे रखे सूखी हो गई है तो चलिए इसे बनाते हैं एक आसान सी, टेस्टी सी और हेल्दी सी रेसिपी। बिना देर करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर आधा कप चावल लिए थे, जिनको आधा घंटे पहले गर्म पानी में भिगो कर रख दिया था और उसके बाद एक्स्ट्रा सारा पानी इसका धोकर हमने यहाँ पर निकाल दिया है और ये अच्छे से अब यहाँ पर फूल चुके हैं। इंस्टेंट बनने वाली रेसिपी है, तो 20 मिनट भी अगर चावल भिगोएंगे तो उसमें ये अच्छे से भीग जाएंगे। अब इन भीगे हुए चावल का इस्तेमाल हमें कैसे करना है आगे देखते हैं, पर उससे पहले हम यहाँ पर चार ब्रेड स्लाइस हमने लिए हैं। ये मीडियम साइज़ के ब्रेड स्लाइस हैं। आप यहाँ पर आटा ब्रेड भी ले सकते हैं अगर आप आटा ब्रेड प्रेफर करते हैं। ये नॉर्मल वाली ब्रेड है और मीडियम साइज़ की है। अगर आप बड़े वाले ब्रेड स्लाइस ले रहे हैं तो दो से तीन लें। उसके बाद इन पीसेस को इस तरीके से यहाँ पर टुकड़े टुकड़े कर कर हम डाल देंगे, क्योंकि हमें इनको पीसना है और पीस के हमें ब्रेड क्रम्स तैयार करने हैं। और हाँ, अगर आपके पास ब्रेड के किनारे हैं तो आप उनका इस्तेमाल भी इस रेसिपी में कर सकते हैं। और ये देखिए, ये हमने यहाँ पर पीस कर अच्छे से ब्रेड क्रम्स तैयार कर लिए हैं। आज इन ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल हम कोई स्नैक्स बनाने में नहीं कर रहे हैं। आज इससे हम बनाने वाले हैं एक हेल्दी सी चटपटी मॉर्निंग ब्रेकफास्ट के लिए रेसिपी। तो अब जो चावल रखे थे एक साइड पे, उनको हमने सेम उसी ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। और तीन चम्मच लिए हैं नॉर्मल वाली दही जो घर में होती है, ज़्यादा खट्टी नहीं लेनी है। साथ में तीन चार चम्मच ही हम पानी लेंगे और इसको अब हम पीस लेंगे बारीक। और ये देख सकते हैं आप, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा ही करना है, जितनी दही ली उतना ही पानी लेना है। उसके बाद इस मिक्सचर को हम ब्रेड क्रम्स के अंदर ऐड कर देंगे और साथ में आधा कप पानी और लेके ग्राइंडर जार में डालकर उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसको हम अच्छे से अब यहाँ पर मिक्स दे देंगे। जो हमारे ब्रेड क्रम्स हैं वो अच्छे से यहाँ पर घुल मिल जाए, यानी कि फूल जाए। और जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, बहुत अच्छे से ये एक मिक्सचर बनकर हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसमें टेस्ट और फ्लेवर देने के लिए मिला लेते हैं। दो हरी मिर्ची बारीक कट कर कर, एक प्याज डालेंगे बारीक कट कर कर, कुछ कड़ी पत्ते लें, अगर आप खाते हैं तो डाल दें, नहीं तो स्किप कर दें। आधी गाजर ली है बारीक कट कर कर और साथ में डाली है धनिया पत्ती। और अपनी पसंद की सब्जियां भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो आप खाली प्याज के साथ भी इस रेसिपी को बनाएंगे तो ये बहुत टेस्टी बनेगी। तो सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स दे के ऊपर से डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच डालेंगे खड़ा जीरा। आप यहाँ पर हल्का प्रयोग अजवाइन का भी कर सकते हैं। और टेस्ट अकॉर्डिंग डालेंगे यहाँ पर कुटी हुई मिर्च। मिर्च अगर आप कम खाते हैं तो बैलेंस कर कर डालें। और एक बार से दोबारा से इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स दे दिया है। चलते हैं गैस की तरफ। आज ये नाश्ता हम बनाएंगे कढ़ाई में, आप तवे या पैन पे भी बना सकते हैं। आधा चम्मच तेल डाल के उसमें डालेंगे थोड़ा से तेल, थोड़ी सी कलौंजी। इससे नाश्ते में टेस्ट तो आएगा ही, दिखने में भी अच्छा लगेगा। और एक चमचा बैटर डाल के इसको इस तरीके से यहाँ पर हल्का सा फैला देंगे, ज़्यादा नहीं फैलाना है, वहीं के वहीं सेट कर देना और ये अपने आप हो भी जाएगा।
और ढक कर एक या डेढ़ मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे हम नीचे से अच्छे से पकने देंगे। और आप जैसे कि देख पा रहे हैं ऊपर से भी अच्छे से पक गया है। तो कुछ बूंदे तेल की डाल के इसको हम यहाँ पर पलट देंगे और दूसरी साइड से भी अच्छे से सीखने देंगे। बहुत टेस्टी, हेल्दी और सबसे बड़ी बात है घर में ही रखे सामान से बनकर तैयार हो जाएगा। आपकी ब्रेड का भी इस्तेमाल हो जाएगा और आपको सुबह मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में रोटी सब्जी बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये उसकी कमी को भी पूरा कर देगा। और अगर आप यहाँ पर तिल और कलौंजी का उपयोग नहीं करना चाहते तो आप ना करें, आप सीधा दो बूंद तेल में इस बैटर डालकर इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो इसी तरीके से हमने यहाँ पर ये देखिए नाश्ता बना लिया है और आप देख सकते हैं दिखने में ही कितना टेम्पटिंग लग रहा है। फिर आप इसको चाहे ग्रीन चटनी या सॉस या फिर दही के साथ सर्व कर सकते हैं। और अगर आप इसको वैसे भी खाना चाहेंगे तब भी ये बहुत टेस्टी और लाजवाब लगने वाला है। फिर चाहे आप इस नाश्ते को बच्चों के टिफ़िन में दें, हस्बैंड के लंच में दें या शाम को हल्की फुल्की भूख में या फिर हल्के फुल्के डिनर के तौर पर भी इसको बना सकते हैं। बहुत टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी और कमेंट बॉक्स में एक फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी डिफरेंट डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.